आज आंदोलन के टी से अंतिम चरण में सुन्दर कांट पाट करके सरकार की सद्धुत्ती के लिए हम लोगों ने यह ज़र रखा है हमारी मांग सिच्चा ब्रवाग में संब्लियन यदि सरकार आज रात तक पूरा नहीं करती तो कल हम लोग तीन लाख अच्चा पक भोपाल पहुचकर सरकार की ईड़ से इड़ पुजा देंगे और सिच्चा ब्रवाग लेकर रहेंगे हमारे आजार अच्चा पक संब्लियन लाख ब्रवाग में रखा गया है हम लोग कौने कौने से इक है हमारे साथ हैं आजा सिक्षक संग के पदादकारी सरदार सिंग हम इसे जानना चाहेंगे कि क्या बज़े है कि तीन दिनों से सिक्षका की हर्ताल चर रही है नेवारी में सरदार जी बताएं हम लोग अध्यापक संबर्क के लोग हैं और बिगत कई वर्सों से सासन दोरा हम लोगों को आश्वासन दिये जा रहे हैं लेकिन हम लोगों की मांग पूरी नहीं की जारी हम लोगों की मांग मुखरूच से सिक्षा भाग में सम्मिलियन, इस्तान अंतर नीती और सात्मा बेत जारी करें कि कई वार उन्हों तारीक दी आश्वासन दिये लेकिन अभी तक उन्हों ने आधेश जारी नहीं किये इस के उप्लक्ष में हम लोगों ने बिगत तीन दिवस्य किरम की भूख रटाल हर बिलोकिस्तर पर मद्धिदेश के सभी अध्याब को ने की है अठारह उन् कुमेंतरी महुता तारीकन देते हैं लेकिन मांगों का आज जो हम लोगों का सिक्षा वाग में सम्मेलियान का आदेश आश्तर जारी नहीं किया सरकार द्वारा तो कल साय जहानी पार्क में जंगी प्रदर्शन है और मद्धिदेश के लगभग धाई लाग अध्यापक हो इसा है प्रदेशर बिल्कुल करेंगे प्रदर्श जस्तर का कोई बी पाध कारी हुआ हुए हुसका लगता यह उसा है डिक को今天 आपको किby Start करेंगे यह बात कही जा रही है अब देखना यह होगा कि सरकार कब तक इन सिक्षकों की मांग मानेगी और यह हर्ताल बंद होगी आई-एन-7 न्यूज में बस इतना ही आगे खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ आई-एन-7 के साथ आप बने रही है आप हमारे साथ धन्यवाद